Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम आपको आठ कली का लहंगे की cutting करना सिखाएंगे, जो कि बहुत ही बेस्ट और एकदम इजी तरीका है। सो ये मगजी का कपड़ा है, हम इसको साइड में रख देंगे, मगजी बाद में कम आएगी। और ये हमारे पास चार मीटर का कपड़ा है, जिसमें से हम लहंगे की cutting निकाल लेंगे। सबसे पहले हम कपड़े को फोल्ड कर लेंगे, डबल फोल्ड करके इसको रख लेंगे। हमने इसको ध्यान रहे फ्रेंड, डबल फोल्ड करना है। ये हमने इसको अच्छे से फोल्ड कर लिया है। एक बार और इसकी अच्छे से तय कर लेंगे। जिस भी लहंगे की आपको लेंथ लेनी है, अगर आप बिना लहंगे के इंची टेप से करना चाहें तो जितनी, जितना भी आपका लहंगा उसमें तीन इंच कम कर देना और बाकी उसकी लेंथ ले लेंगे तीन इंच कम करके। और अगर आपके पास लहंगा है तो आप उससे भी इसकी cutting कर सकते हैं। तो मैं आज आपको लहंगे के साथ इसकी cutting करना बताऊंगी। सबसे पहले फ्रेंड, हमें जो cutting करनी होती है, कलियां जो सॉरी पल्ले कट करने हैं, उसमें हमें लहंगे की मगजी और नेफे को छोड़कर बाकी सब कपड़े की लेंथ हम इसकी इक्वल रख लेंगे। सो जितनी हमारा लहंगा है उसमें हम मगजी और नेफा छोड़ के अंदर की जो कली है इसमें इसमें हम इसकी लेंथ ले लेंगे। जिस जितनी भी हमारी लेंथ है, ये हमने मगजी को यहाँ तक छोड़ दिया है और नेफे को छोड़ देंगे और बीच के पल्ले को कट कर लेंगे। इस तरह से अगर आप कट करेंगे तो आपकी कलियों में भी छोटा बड़ा कोई पार्ट नहीं होगा। सामने भी सेम हम एज it is निशान लगा लेंगे और दोनों निशानों को मिला के हम यहाँ से पल्ले कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये हमारे दो पल्ले कट हो रहे हैं और हमें टोटल चार पल्ले कट करने हैं। मैं आपको अलग-अलग कट करके दिखा रही हूँ ताकि आपको इजीली समझ आ जाए। अगर आपको समझ आ जाए तो आप एक साथ भी इसके चारों पल्लों पल्ले को कट कर सकते हैं। सो फ्रेंड देखिए, हमने इसमें से ये जो जहाँ से जॉइंट है हम इसको कट कर लेंगे। सो हमारे पास ये दो पल्ले निकल आएंगे और सेम एज it is हमें दो पल्ले निकालने हैं। जैसे हमने ये निकाले हैं वैसे ही हमने बाकी दो पल्ले भी निकालने हैं। अगर आपको समझ आ जाए तो आप एक, एक साथ भी इनको निकाल सकते हैं। ये मैं आपको समझाने के लिए हमने आपको ये देखिए, समझाने के लिए मैंने आपको ये अलग-अलग पल्ले कट कर, करूँगी। दो ये निकल चुके हैं, बाकी दो भी हम इसको सेम एज it is निकाल लेंगे। ये हमने बाकी भी सेम ऐसे ही रख के निकाल लेंगे। इसकी जो मगजी का कपड़ा है वो हमने पहले ही साइड में निकाल दिया था, उसमें से हम इसकी मगजी निकाल लेंगे। आधा मीटर में लहंगे की मगजी इजीली निकल आती है, कोई छोटा या बड़ा कपड़ा नहीं बचता उसमें।
ये देखिए ढाई मीटर में आपका लहंगा बहुत ही अच्छे से बन जाता है। अगर आपकी हाइट कम है तो आपका दो मीटर में भी इजीली बन जाएगा। ये मैंने इसमें से जितना भी हमने पिछले वाले पल्ले निकाले थे सेम एज it is हम एक और पल्ला ऐसे ही निकाल लेंगे। टोटल हमारे पास चार पल्ले हो जाएंगे, जिसमें से हमने चार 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 पल्लों में से आठ कलियां हमारी निकल आएंगी। सेम हमने ऐसे ही निकाल लिया है। अब हमने इसकी जितने भी पल्ले हमारे पास कट हुए हैं, चार पल्ले हैं, चार पल्लों को हमें एक डायरेक्शन में ही रखना पड़ेगा। ये देखिए हमने ए, इसको कि-, जो किनारे वाली साइड है ये हमने अपनी साइड रखी है सीधे करके, और बाकी चारों पल्ले भी हमें सेम एज it is रखने हैं सीधे सीधे करके और किनारे हमारी साइड करके। अगर आप इसको उल्टा रखना चाहें तो आप उल्टा भी रख सकते हैं, लेकिन आपको फिर चारों पल्ले ही उल्टे रखने पड़ेंगे। सो जिस डायरेक्शन में आप एक पहला वाला पल्ला रखोगे आप बाकी के तीन भी वैसे ही रखने पड़ेंगे। सो हमने चारों पल्लों को एक डायरेक्शन में रख लिया है, किनारी हमने अपनी साइड कर ली है। इससे मैं आपको, अ, सिलने में इजीली, अ, आपको, अ, कोई दिक्कत नहीं होएगी, बहुत आसानी से सिलाई हो जाएगी अगर आप किनारे वाली साइड अपनी साइड रखते हैं तो। बाकी कोई फ़र्क नहीं पड़ता ज़्यादा, आप कोई भी साइड रख सकते हैं। लेकिन हाँ, जिसको आप जो, जो भी डायरेक्शन में आप जैसे सीधा रख रहे हो तो आपको सीधे ही रखने पड़ेंगे, और अगर आप उल्टा पल्ला रख रहे हो तो आप उल्टे ही रखने पड़ेंगे। अब हमने ये देखिए चार चार हमने आठ उंगलियों को निशान बना के लगा लिया है। इस पे आप थर्टी सिक्स कमर तक आपको ही इजीली लहंगा पहनने को मिल जाएगा। सेम एज it is हमने अपोजिट साइड लगा दिया है। ध्यान रहे हमने जो राइट साइड है हमें वहाँ से अब छोटी साइड लेनी राइट साइड से, और लेफ्ट साइड से हमें अपोजिट साइड लेनी है। सो अगर आप, उम, हेल्थी कमर है तो आप इसको एक्स्ट्रा भी ले सकते हैं। इंची टेप से आप साइज़ करेंगे तो आपको साढ़े छः इंच साढ़े छः इंच दोनों साइड से लगा लेना है। अगर आप इंची टेप से मदद से करेंगे तो आपको दोनों किनारे साढ़े छः इंच ही मिलेंगी। अब हम इसको कट कर लेंगे। अब हमारे पास आठ कलियां निकल चुकी हैं। जो आठ कलियों का लहंगा हम बना रहे थे वो हमारे पास आठ कलियां निकल आई हैं। सो ये देखिए आठ कली हमारे पास कट हो चुकी हैं। चार हमारे पास किनारे वाली आ गई है, चार हमारे पास बिना किनारे वाली आ गई हैं। अब इनको जॉइंट करना कैसे करना है मैं आपको हल्का सा बता देती हूँ। जो ये किनारे वाला साइड जो हमारे पास पल्लू है उसको हम अब सेम एज it is ही रखेंगे, इसको कोई, अ, आगे या पीछे नहीं करना। और जो अपोजिट वाला हमारे पास, अ, कपड़ा है उसको हम उल्टा रख के इसके, इसके ऊपर उल्टा रख के हम इस तरह से सिलाई फोल्ड करके किनारे हम फोल्ड करेंगे तो हमारे पास लहंगा, लहंगे की सिलाई अच्छी होएगी, हमारे पास किनारे पे रुए भी नहीं निकलेंगे। तो हम इसको फोल्ड करके इसको अच्छे से सील लेंगे और हमारी कली भी छोटी बड़ी नहीं होएगी। ध्यान रहे आपको जो ऊपर वाली कली रखनी है वो आपको खींचनी नहीं है, बहुत ही आराम से और अच्छे से सिलाई लगानी है। किनारे वाली तो ऑब्वियसली खींचेगी नहीं। सो फ्रेंड्स, Video कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। So friends, bye bye.